हाय दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, अगर आपके पास भी 4G का स्मार्टफोन है और 4G के स्मार्टफोन में आप एयरटेल का सिम यूज कर रहे हैं और आपका जो इंटरनेट है ना बहुत स्लो चल रहा है और आप अपने इंटरनेट के स्पीड को 5G के जैसा चलाना चाहते हैं, जैसा कि अभी आप डिस्प्ले पर देख रहे हैं, कुछ इस प्रकार का 200-250 एमबीपीएस स्पीड अगर आप अपने एयरटेल 4G के अंदर में चलाना चाहते हैं तो इस वीडियो को एक बार ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, इस वीडियो में सब कुछ मैं आपको लाइव दिखाऊंगा कि कैसे हम अपने एयरटेल 4G net की स्पीड को 5G के जैसा बढ़ाएंगे। आप लोगों को करना क्या है, एयरटेल की APN setting में चेंजिंग करना है। एयरटेल की APN setting में कुछ चेंजिंग को करने से आपके एयरटेल का इंटरनेट का स्पीड इतना फास्ट हो जाएगा दोस्तों कि आप देखकर यकीन नहीं करेंगे। अभी हम आप लोगों को लाइव दिखाते हैं कि अभी हमारे फ़ोन में देख सकते हो कि हाँ 4G net पकड़ रहा है और अभी हम अपने 4G net की जो स्पीड है ना आपके सामने चेक कर रहे हैं। तो देख सकते हैं कि इस वक्त हमारे नेट की स्पीड 50 55 50 55 चल रहा है, यानी कि एयरटेल 4G की स्पीड 50-55 है और हम आपको यहीं पर 200-250 एमबीपीएस स्पीड में नेट को कर कर दिखाएंगे। तो करना क्या है, इस वीडियो को पूरा देखना है और हमारी वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है। तो आइए बताते हैं कि क्या सेटिंग करना है। सेटिंग करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को अपने फ़ोन की जो मेन सेटिंग है उस मेन सेटिंग पर जाना है। उसके बाद में नेटवर्क एंड इंटरनेट की सेटिंग होगी, इस पर क्लिक करना है। आपके फ़ोन में मोबाइल नेटवर्क की सेटिंग होगी, उस पर क्लिक करना है। आपके फ़ोन में एयरटेल का जहां भी सिम होगा उस पर क्लिक करना है। अगर आपके पास दो सिम है तो आपको पहले नंबर पर एयरटेल सिम को रख लेना है। तो मेरे पास एक ही सिम है एयरटेल का, तो मैं एक नंबर पर रखा हूं, आप भी रख लीजिएगा। एयरटेल सिम पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद में कुछ इस तरीके से आप नीचे बढ़ेंगे, आप लोगों को यहीं पर एक्सेस पॉइंट नेम की एक सेटिंग होगी, इस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे एयरटेल का APN setting आपको देखने को मिल जाएगा। अब आप लोगों को इस सिम के अंदर में चेंजिंग करना है, इसी APN setting में चेंजिंग करना है। चेंजिंग करने के लिए सबसे पहले APN पे क्लिक करेंगे, नेम का ऑप्शन होगा। अगर आपके एयरटेल में एयरटेल 4G लिखा है या सिर्फ एयरटेल नेट लिखा है तो इसको आपको क्लिक कर कर यहाँ पे जो एयरटेल 4G लिखा है इसको आपको 5G और प्लस लिखना है, PLUS। देखिए नेम में लिखना है Airtel space 5G plus. Airtel का ए बड़ा, 5G का जी बड़ा और प्लस का पी बड़ा, बाकी सब छोटा लिख कर ओके कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर APN की सेटिंग होगी। APN setting में आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको लिखना है दोस्तों एयरटेल फाइव जी सारे छोटे अक्षरों में लिख कर यहाँ पर ओके कर देना है, ठीक है। उसके बाद में अब आप लोगों को यहाँ पर प्रॉक्सी में पोर्ट में कुछ नहीं करना है। यूजर नेम पे क्लिक कर कर आपको यहाँ पे लिखना है फाइव जी प्लस एयरटेल, ठीक है। आप देख सकते हैं कि five G plus Airtel, Airtel का सारा छोटा अक्षर लिखना है और ओके कर देना है। उसके बाद पासवर्ड में कुछ नहीं रखना है। सर्वर में क्लिक कर कर आपको लिखना है W W W dot Google dot com में लिखना है W W W dot Google dot com लिख कर ओके कर देना है। उसके बाद में डायरेक्टली नीचे आना है, यहाँ पे कुछ नंबर शो होंगे, कोई छेड़खानी नहीं करना है। उसके बाद में यहाँ पर एथिकेशन टाइप होगा, इस पर क्लिक कर कर पी ए पी और सी एच ए पी पर सेट कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको ए पी एन टाइप होगा, इस पर क्लिक कर कर आपको सिर्फ डिफ़ॉल्ट रखना है। देखिए सिर्फ डिफ़ॉल्ट और ए पी एन प्रोटोकॉल और A P N roaming protocol पर क्लिक कर कर आपको I P V four I P V six set कर लेना है। उसके बाद में मोस्ट इम्पोर्टेंट सेटिंग है बैरर, इस पर क्लिक करके आप यहाँ पर अनसिफाइड पर टिक होगा, इसको हटा देना है। और यहाँ पर L T E, H S A P, H S A P, H S U P A, H S D P A और यहाँ पर जी पी आर एस, यानी देख सकते हैं ऊपर से पाँच और यहाँ पर जी पी आर एस को क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे थ्री डॉट होगा या किसी किसी फ़ोन में यहाँ थ्री डॉट है, इस पर आपको क्लिक कर कर इस ए पी एन को सेव कर लेना है। जैसे ए पी एन सेव करेंगे आपका जो इंटरनेट है कट जाएगा और कट कर फिर आपका इंटरनेट इस तरीके से आ जाएगा। उसके बाद अब यहाँ से डायरेक्टली बैक हो जाइएगा। बैक होने के बाद में अब आपको अपने गूगल में जाना है। गूगल पे आपको सर्च करना है और सर्च में आपको यहाँ पे लिखना है स्पीड टेस्ट और स्पीड टेस्ट पर लिखकर आपको रन स्पीड टेस्ट पर क्लिक करना है। जैसे रन स्पीड टेस्ट पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं पहले ये पचास पचपन के स्पीड में चल रहा था, अब दो सौ ढाई सौ M B P S speed में चलने लगा। तो इस तरीके से आप भी अपने एयरटेल के स्पीड को बढ़ा सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कोई नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।